अम, ये जो लाइंस मैंने लिखी हैं ये मेरे खुद के नेचर के लिए हैं। मैं मतलब किस टाइप का बंदा हूँ उसके लिए डिफाइन करता है। तो शुरुआत होती है कि जमी तलाशोगे अपनी तो कुछ ना मिलेगा, कि जमी तलाशोगे अपनी तो कुछ ना मिलेगा, कि चंद पलों में किसी को अपना बना लो तो बराबरी के हकदार हो तुम। तो क्या होता है मोस्टली ये लड़कों के साथ में होता है कि जो सच्चाई दिखाते हैं और मोस्टली लड़कियां जो हैं वो नहीं दिखा पाती हैं, मतलब कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है। तो उस पर मैंने लिखा हुआ था कि काबिले तारीफ़ है उसका, काबिले तारीफ़ है उसका हर मर्तबा सच से यूं मुकर जाना, काबिले तारीफ़ है उसका हर मर्तबा सच से यूं मुकर जाना, सुना है मियाँ इश्क में है, सुना है मियाँ इश्क में है, अजी फिर तो मान ही जाएंगे। इसके अलावा कभी-कभी क्या होता है कि आप रस्सी को जब कस के पकड़े रहते हैं ना, तो वो आपके हाथ में घाव भी कर सकती है। ऐसा ही आपके साथ मोहब्बत में भी होता है कि अगर आप किसी चीज़ को ज़बरदस्ती जकड़े रहते हैं और वो चाह के भी आप नहीं उसको कि कर पा रहे हैं कि जो आप चाह रहे हैं कि वो आपके साथ में रहे, उस टाइम पे आपको क्या करना चाहिए होता है? उस टाइम पे आपको छोड़ देना चाहिए होता है, क्योंकि अगर आप रस्सी को भी पकड़े रहेंगे तो वो कहीं ना कहीं आपका हाथ को ही नुकसान करेगा। तो इस पे मैंने लिखा हुआ है कि जा आज़ाद किया तुझे अपने दिल के कैद खाने से, कि जा आज़ाद किया तुझे अपने दिल के कैद खाने से, कि Jo Apna Tha Hi Nahi, कि Jo Apna Tha Hi Nahi मैं उस पे जान लुटाता था। एक और है जो इश्क, जो ये सब्जेक्ट है ना, इसको समझना बड़ा ही मुश्किल है। तो कोशिश की थोड़ा सा समझने की, तो उस पे लिखा है कि उम्र गुजरी है, उम्र गुजरी है, हालात वक्त लोग और ज़िंदगी को समझते समझते, उम्र गुजरी है हालात वक्त लोग और ज़िंदगी को समझते समझते, ऐ इश्क तूने बहुत देर तो नहीं कर दी आते आते। एक और लिखा है इश्क के बारे में ही, जिसमें क्या होता है कि लोग वफादारियां करते हैं, तो उन लोगों के लिए भी एक सबक है कि जुनून ए वफा का दौर नहीं है साहिब, जुनून ए वफा का दौर नहीं है साहिब, यहाँ हर आशिक कुचला जाता है मोहब्बत हो जाने के बाद। कभी-कभी हमें एहसास होता है कि हम जिस इंसान के साथ में हैं शायद वो पूरी ताउम्र हमारे साथ रहे, लेकिन हमारे चाहने ना चाहने से चीज़ें नहीं चलती हैं। तो उसके लिए है कि यूं तो सफ़र के मुसाफिर को, यूं तो सफ़र के मुसाफिर को मंजिले इकबाल हो ही जाता है, यूं तो सफ़र के मुसाफिर को मंजिले इकबाल हो ही जाता है, हर मर्तबा वर्गे गुल साथ हो ये ज़रूरी तो नहीं। आज के टाइम में आपने नोटिस किया होगा कि लोग कहते हैं मैं सच बोलता हूँ। आप किसी से भी बात करेंगे, चाहे भले ही वो हंड्रेड परसेंट झूठ बोल रहा हो, लेकिन वो यही कहेगा कि मैं सच बोल रहा हूँ। और बहुत कम लोग आज के टाइम में ऐसे हैं जो आपके मुंह पे सच बोलेंगे, है ना। उसका रीज़न ये है कि कभी-कभी लोगों को सच पसंद ही नहीं आता है या वो सुनना ही नहीं चाहते हैं। तो मैंने ये फील किया है और उसके ऊपर दो लाइनें लिखी हैं <clears throat> कि तमाशे ही हैं, तमाशे ही हैं यूं तो लोगों के सच के बारे में, तमाशे ही हैं यूं तो लोगों के सच के बारे में, हकीकत बता दो तो बात अना पे आ जाती है। अना एक उर्दू का शब्द है जिसे अगर हम इंग्लिश में कहेंगे तो आप कनेक्ट कर पाएंगे, मतलब ईगो। अगर किसी को उसकी हकीकत बता दो तो वो ईगो पे ले जाता है कि भाई ये क्या बोल दिया आपने। एक और है कि मैंने देखा है कि हमारे शायरों की जो जमात होती है, जो हम लोग मोहब्बत करने वाले होते हैं, इनका दिल बड़ा नरम होता है। तो <clears throat> इसके लिए है कि बस नेक दिली है दिल में, बस नेक दिली है दिल में, फिर देर से सही सब कुछ पा जाएगा। बस नेक दिली है दिल में तो देर से सही सब कुछ पा जाएगा। यूं मसलहतों से महबूब मिला नहीं करते। मसलहत कहते हैं आपका लक। आप अगर ट्राई कर रहे हो कि मुझे लक से कुछ मिल जाए तो वो पॉसिबल नहीं है। हाँ, एक और है, जब बंदा इश्क में होता है तो उसे चारों तरफ महबूब ही दिखाई देता है, है ना। तो उसका है कि हर अक्ष में उसका ही अक्स नज़र आता है, हर अक्ष में उसका ही अक्स नज़र आता है, मुझे हर जगह तू ही तू नज़र आता है। हर अक्ष में उसका ही अक्स नज़र आता है, मुझे हर जगह तू ही तू नज़र आता है। मैं इश्क में हूँ या ये भी वहम है मेरा, मैं इश्क में हूँ या ये भी वहम है मेरा, ए पर्दा नशी जा ये भी अपने खुदा से कहना, ए पर्दा नशी जा ये भी अपने खुदा से कहना, गर दो चार रोज़ दीदार ना हो उनका, गर दो चार रोज़ दीदार ना हो उनका, फिर तो काजी भी मुझको काफिर ही नज़र आता है। कि अब बस दिखावे के लिए हमें याद मत करना, कि अब बस दिखावे के लिए हमें याद मत करना, कैसे हो तुमने खाना खाया ये भी बकवास मत करना। <coughs> कि हाँ हम बेवकूफ़ हैं क्योंकि नरम दिल है हमारा, कि हाँ हम बेवकूफ़ हैं क्योंकि नरम दिल है हमारा, ये पता है हमें। हाँ हम बेवकूफ़ हैं क्योंकि नरम दिल है हमारा, ये पता है हमें। पर जब तुम्हारी कोई ना सुने और रोने का दिल करे तो हमें मुआफ़ करना, हमारी तलाश मत करना।
क्या बात है, क्या बात है।
तुम जहनशी हो, तुम जहनशी हो, हम जानते थे ये भी, कि तुम जहनशी हो हम जानते थे ये भी, कि अब किस पे और कितनी बिजलियां गिराओगे कोई हिसाब मत करना।
क्या बात है, क्या बात।
कि हम फ़कीर हैं, हम फ़कीर हैं गुजारा कर ही लेंगे, हम फ़कीर हैं गुजारा कर ही लेंगे, काफ़ी है हमें इश्क की चांदी और जज्बातों का सोना, काफ़ी है हमें इश्क की चांदी और जज्बातों का सोना। तुमको नाज है जिस हुस्न पे लबाब पर, तुमको नाज है जिस हुस्न ए लबाब पर, अगर कोई हमसा बादशाह ना मिले तो मलाल मत करना।
क्या बात है, क्या बात है।
कि इसमें और आगे है, इश्क था और इश्क रहेगा भी बेइंतहा, इश्क था और इश्क रहेगा भी बेइंतहा,
बेइंतहा।
कि अब मर भी जाएंगे तो भी तुम हमको याद मत करना।
क्या बात है।
और है कि खैर छोड़ो तुम क्या समझोगे, खैर छोड़ो तुम क्या समझोगे, और समझ कर करना भी क्या, खैर छोड़ो तुम क्या समझोगे और समझ कर करना भी क्या, तुम खुश हो इसी में हमारी खुशी है, तुम खुश हो इसी में हमारी खुशी, रहम है उसका जो कलम चल रही है, आज भी दिलों पर कायम है बादशाहत हमारी।
तुम क्या समझोगे, हमारी खुशी है। क्या बात है, क्या बात।